नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel FACT MASTER पर। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज के इस वीडियो में बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। तो दोस्तों, चूँकि सरकार ने विसंगतियाँ मानी थी और अड़सठ सौ की लिस्ट निकाली थी, लेकिन अब अड़सठ सौ की जो नई सूची आई है उस पर हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। जो चयनित हो गए हैं उन्हें क्यों हटाया जाए, अड़सठ सौ की नई सूची पर रोक क्यों है, सरकार ने विसंगति का ध्यान क्यों नहीं दिया और बिना विज्ञापन के पद कैसे जारी कर दिए, ये बहुत सारी चीज़ें हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो आपको आगे मिलने वाली हैं। तो दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अतिरिक्त नियुक्ति नहीं कर सकते, ये कहा है हाई कोर्ट ने। राज्य सरकार ने हाल ही में जारी की थी अड़सठ सौ की अतिरिक्त चयन सूची। तो दोस्तों, राज्य की तरफ से जो अधिवक्ता थे रा, राघवेंद्र सिंह, उन्होंने स्पष्ट किया कि आरक्षित श्रेणी के कुछ उम्मीदवारों की याचिका पर इसी न्यायालय के आदेश से आदेश पारित किए गए थे कि भाई इन अभ्यर्थियों को जिनका नुकसान हुआ है उनकी जो है समस्या को दूर करते हुए इनको नियुक्ति दी जाए। नीति के साथ साथ आरक्षण नियम उन्नीस सौ चौरानबे के प्रावधान सही से लागू न होने के कारण ऐसे आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवार जो अनन्य मेधावी हैं, अर्थात सामान्य श्रेणी के कटाव से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, नियुक्त पाने से रह गए हैं। विचार के बाद राज्य सरकार ने अड़सठ सौ अभ्यर्थियों के नाम वाली एक अतिरिक्त नई सूची जारी करने का निर्णय लिया। इसमें आरक्षित क्षेत्र के वे अभ्यर्थी जिन्होंने अनारक्षित श्रेणी के कटाव से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, चूंकि यह इसी न्यायालय द्वारा पारित है, इसके आदेशों के परिणाम दिया गया है, इसलिए इस स्तर पर कोर्ट को मामले में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, कोर्ट ने यह दलील दी कि भाई जब आपने किसी प्रकार का कोई विज्ञापन नहीं जारी किया और आपने अड़सठ सौ की सूची निकाल दी, कोर्ट की यह दलील थी, उसको संतुष्ट नहीं कर पाए जो महाधिवक्ता राघवेंद्र सिंह थे। उन्होंने पूरी पूरी वही दलीलें दी कि भाई आरक्षण की विसंगतियां थी, इस वजह से हमने जो है अड़सठ सौ की सूची निकाल करके विसंगत दूर करने का प्रयास किया है। उनहत्तर हजार सहायक शिक्षक भर्ती मामले में एक नया मोड़ आ गया। इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ ने कहा कि वर्ष 2018 में चूंकि विज्ञापित उनहत्तर हजार ही पद थे, तो जो विज्ञापित पद होते हैं उससे इतर एक भी पद आप नहीं बढ़ा सकते। अब मामला यहाँ पर फंस गया कि भाई उनहत्तर हजार में बहुत सारे लोगों की नियुक्ति हो चुकी है और बहुत सारे लोग नौकरी पा चुके हैं। उसके बाद ये विसंगतियाँ आई हैं और लगातार आंदोलन चला। फिर अड़सठ सौ की जो लिस्ट आई वो किस आधार पे आई, न किसी नियमावली में कोई संशोधन किया गया, ना इसके लिए कोई विज्ञापन सूचना दी गई। हाईकोर्ट का स्पष्ट आदेश है कि भाई उनहत्तर हज़ार जो भी विज्ञापित पद हैं उनसे आप ज़्यादा एक भी पद नहीं भर सकते हो। फिर ये अड़सठ सौ की सूची कहाँ से आई?
न्यायमूर्ति राजन नायर ने यह अंतरिम आदेश भारती पटेल व पाँच अन्य अभ्यर्थियों द्वारा दायर याचिका पर दिया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला भी दिया। शीर्ष कोर्ट ने कहा कि एक दिसंबर 2018 को विज्ञापित पद से अधिक नियुक्ति नहीं दी जानी चाहिए। हाई कोर्ट ने कहा कि अब यह राज्य को तय करना कि वह इस मामले में क्या करेगी, क्योंकि यह दिलचस्प स्थिति राज्य ने पैदा की है। लेकिन एक बात बहुत स्पष्ट है कि उनहत्तर हज़ार रिक्तियों से अधिक एक भी नियुक्ति नहीं की जा सकती। ये पूरी तरीके से यहाँ पर हाई कोर्ट ने स्पष्ट किया कि भाई ये सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट का भी आदेश है कि भाई विज्ञापित जो पद हैं उनसे इतर आप पद नहीं भर सकते हो। अब यहाँ पर जो सरकार है उसके लिए असमंजस की स्थिति बनी हुई है। या तो वो जो चयनित अभ्यर्थी हैं उनको हटा करके जो विसंगतियाँ आरक्षण की दूर करे, या फिर नया विज्ञापन निकाल करके इन अभ्यर्थियों को ही मौका दे, नियमावली में संशोधन करे, तभी ये संभव हो सकता है। और जो है दलील दी गई कि महाधिवक्ता की दलील पर कोर्ट ने पूछा कि अगर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के पद भरे जा चुके हैं तो अड़सठ हज़ार अतिरिक्त जो अभ्यर्थी हैं इनको किस पद पर नियुक्त किया जाएगा? क्या एक पद पर जो है दो व्यक्ति नियुक्त किए जाएँगे? दो व्यक्ति काम कर सकते हैं या वेतन प्राप्त कर सकते हैं? इस मामले में महाधिवक्ता कोर्ट को संतुष्ट नहीं कर पाए हैं, लेकिन कहा है कि राज्य ने पहले से नियुक्त उन अभ्यर्थियों को बाहर करने का कोई निर्णय नहीं किया गया है। यानी जो चयनित अभ्यर्थी हो चुके हैं उनको हटाना ये भी बहुत बड़ी बात है, और जो अड़सठ सौ की लिस्ट आई है उनको नियुक्त ना करना ये भी सरकार के गले की हड्डी बन सकती है। जिन्होंने इन अड़सठ सौ उम्मीदवारों से कम अंक प्राप्त किए होंगे। निजी प्रतिवादियों की तरफ से पेश वकील ने भी सूची का बचाव करते हुए कहा कि उन्हें सामान्य श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए मेधावी होने के कारण नियुक्त किया जाना चाहिए और पहले नियुक्त किए गए लोगों को हटा दिया जाना चाहिए। कोर्ट ने संबंधित पक्षकारों को 18 फरवरी को अपना पक्ष रखने का मौका दिया है। तो यहाँ पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो पहला पॉइंट कि भाई इससे इतर एक भी पद भरे नहीं जा सकते। दूसरी बात, जो अभ्यर्थी नियुक्त हो चुके हैं उनको हटाया भी नहीं जा सकता। ये निर्णय राज्य सरकार ले सकती है या फिर जो है कोर्ट की पैरवी के दौरान आगे की जो भी प्रक्रिया हो। उसके बाद जो दूसरा सबसे बड़ा पॉइंट है कि भाई जो विसंगतियाँ हैं आरक्षण की, यानी कि जो अड़सठ सौ की जो सूची निकाली गई है, इन अभ्यर्थियों को कैसे नियुक्त किया जाए। हाईकोर्ट ने पूछा है क्या एक पद पर दो व्यक्तियों को नियुक्त किया जा सकता, यानी उनहत्तर हज़ार में एक अभ्यर्थी चयनित हो चुका है, उसके बाद अड़सठ सौ जो पद हैं वो आपने अचानक बढ़ा दिए, ना कोई विज्ञापन है, ना कि नियमावली में कोई संशोधन है, तो किस प्रकार से आप जाना चाह रहे हो, क्या एक पद पर दो व्यक्ति काम कर सकते हैं? इन चीज़ों का जवाब जो है सरकार की तरफ से किसी भी प्रकार से नहीं दिया गया। अब यहाँ पर बात ये फंस रही कि भाई उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो पहले से चयनित अभ्यर्थी हैं उनको हटाना मुश्किल है, नामुमकिन है।
और जो अड़सठ सौ की सूची जारी हुई है, वो अभ्यर्थी भी अपने उस अपनी नौकरी के लिए ज़रूर लड़ेंगे, अपने पद के लिए ज़रूर ज़रूर लड़ेंगे, क्योंकि आरक्षण की विसंगतियाँ हुई हैं, ऐसा राज्य पिछड़ा आयोग ने भी माना और सरकार ने भी माना, इस वजह से अड़सठ सौ की सूची आई है। अब एक दो ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो सरकार जो है नियमावली में संशोधन करे और नया विज्ञापन, दूसरी बात की नया विज्ञापन जारी करे, नियमावली में संशोधन करते हुए विज्ञापन जारी करते हुए फिर अड़सठ सौ की भर्ती निकाले, तब वो जो है सही दिशा में होगी। ये तो डायरेक्ट वही कह देना कि भाई सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार, यानी जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश था वो दो लगातार भर्तियाँ करने का था कि भाई दो लगातार भर्तियों में शिक्षा मित्रों को जो है मौका दिया जाए, ये चीज़ उन सुप्रीम कोर्ट के आर्डर में की गई थी। लेकिन उसका हवाला दे करके आनन फानन में विसंगतियाँ दूर करने का प्रयास किया गया, जो कि एक गलत रास्ता था। सही रास्ता ये था कि भाई नियमावली में संशोधन किया जाना चाहिए, उसके बाद विज्ञापन निकाला जाना चाहिए, उसके बाद जो है क्या कहते हैं ये नियुक्ति अड़सठ सौ की की जानी थी, वो एक फेयर रास्ता था। लेकिन जल्दबाजी में चूँकि चुनाव थे तो जल्दबाजी में ये सारी प्रक्रिया होती गई, इस वजह से ये मामला हाई कोर्ट में पहुँचा है और वहाँ से रोक दिया गया है। अब सुप्रीम कोर्ट का जो आर्डर है उस आर्डर को अगर पालन करना है तो अक्षरशः उसका पालन होना चाहिए, जिससे जो बी एड टेट 2011 के अभ्यर्थी हैं और भी बहुत सारे अभ्यर्थी हैं उनका भला हो सके। तो चूँकि सरकार ने ऐसे आनन फानन में सुप्रीम कोर्ट के आर्डर का हवाला भी दिया और उसके बाद उस सुप्रीम कोर्ट के आर्डर का अक्षरशः पालन भी नहीं किया, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, विसंगतियाँ इसी तरीके से उत्पन्न हुई हैं। अब देखने वाली बात होगी कि इस पैरवी में ये जो कोर्ट है, कोर्ट क्या डिसीजन इस पर देता है, ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है कि अड़सठ सौ अभ्यर्थियों को नियुक्ति मिलेगी या उनहत्तर हज़ार में से कुछ जो चयनित हो गए हैं वो हटेंगे। तो कुल मिलाकर के इस भर्ती का पूरी तरीके से।